किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। किसान साथियों, जो हमने बाग लगाने से पहले एक श्रृंखला शुरू की थी, उसमें पहला भाग हम प्रस्तुत कर चुके हैं, जिस वीडियो का नंबर है 204। आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं इसका दूसरा भाग। इसमें हम में तीन सावधानियां बताएंगे कि जो आप उनको अगर ध्यान में रखेंगे और ये गलती नहीं करेंगे, जो आपकी सफलता का पैमाना है वो और बढ़ जाएगा, यानी आपके सफल होने के चांस अधिक होंगे। आइए अब हम बात करते हैं बिंदु चार की। जो चौथी गलती मैंने की थी कि सही नर्सरी का चुनाव। किसान साथियों, बाग लगाने से पहले आप सही नर्सरी का चुनाव करें। सही नर्सरी से मेरा अर्थ क्या है? आप इस बात का ध्यान रखें कि उस नर्सरी से पौधे लें कि जिसके पास उसके मदर प्लांट हो, यानी कि उसके पास उनके मातृ पौधे हों। ऐसा ना हो कि वो नर्सरी वाला कहीं से पौधे लाकर बेच रहा है और आपको ये पता नहीं चलेगा कि ये पौधे सही में वास्तव में उस प्रजाति के हैं या नहीं हैं जिसकी हमें मैं गया लखनऊ में तो मलिहाबाद में मैंने एक ऐसी नर्सरी का चुनाव करा और मुझे ये ध्यान नहीं था कि इसके पास मदर प्लांट होने चाहिए, और उसमें मुझे जो मैंने ललित के पौधे मांगे थे उनमें एक और वैरायटी आ गई जिसे कहते थे कि Barfkhana था, और उसमें मुझे बहुत अच्छे फल नहीं मिले।
हमें तलाश है।
फलस्वरूप मुझे बाग उखाड़ना पड़ा और मैंने अब उस बाग को ठीक करने का पूरा कार्य किया है। किसान साथियों, आप ये देखें कि क्या इसके यहाँ पौधे बन रहे हैं, फिर ये पता करें कि क्या यहाँ पर उसके मदर प्लांट हैं। अब ये मान लीजिए कि सब भाइयों के लिए ये भी मुमकिन नहीं है, तो उससे ये पूछें कि आपके प्लांट कहाँ से आते हैं, क्या आप हमें पक्का बिल देंगे? आप जितने का पौधा दे रहे हैं उतने का बिल लीजिए, और अगर वह नर्सरी जिसके पौधे हैं वह नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड से प्रमाणित है तो आपको इस बिल को लेने पर जब इसको अपने उद्यान अधिकारी के यहाँ जमा करेंगे तो आपको सब्सिडी भी मिल सकती है, क्योंकि प्रत्येक वर्ष सरकार इस पर सब्सिडी देती है। अगर वह कोई भी नर्सरी वाला जिसके पास केवल प्लांट है और मदर प्लांट नहीं है, वो खुद नहीं बनाता, कहीं से लाकर बेचता है, तो आप ये अवश्य पता करें कि ये कहाँ से ला रहा है और उस नर्सरी में जाकर देखें कि हाँ ये सही है या नहीं है, या अपने जो स्रोत हैं उनसे पता करें।
किसान साथियों, मैं भी पौधे बेचता हूँ, मेरे पास भी हैं, तो मैं ये बताता हूँ कि मेरे पौधे उस नर्सरी से आते हैं। आप चाहे मेरे से ले लें, चाहे उस नर्सरी से ले लें, और उस नर्सरी का ही बिल मिलेगा, आपको पक्का बिल मिलेगा, जिससे कि आपके पास ये प्रूफ होगा कि हाँ पौधे आपने उस नर्सरी से लिए हैं। किसान साथियों, इसमें एक और बात आती है, वो आती है ग्राफ्टिंग की। जैसा मैंने पहले भी बताया है कि ये देखें, कोशिश करें कि आपको वीनियर ग्राफ्टिंग या उसे वेज ग्राफ्टिंग भी कहते हैं, कि जिसमें कलम जो है ना अंदर घुसाई हुई होती है, उस तरह के पौधे ले। आइए मैं आपको ये पौधा की स्थापना मैंने अभी करीब एक माह पूर्व की है।
इस पौधे दिखाता हूँ।
ये देखिए, इतनी ठंड में भी पौधा ठीक चल रहा है। अब ये देखिए, इसकी ये ग्राफ्टिंग है। आप इसे ध्यान से देखिए यहाँ पर कि ये वी शेप की है और ये इसका मूल वृंद है, यानी जिसे हम रूट स्टॉक कहते हैं। इसे यहाँ से काट दिया गया और ये जो कलम है ये इसके अंदर घुसाई गई है और इसके ऊपर पन्नी लपेट दी थी। चूँकि ये पौधे जून जुलाई में आए थे और मुझे लगाने थे, तो मैंने इनको बड़ी थैली में कराया और फिर इसके कुछ दिनों बाद जब मुझे लगा कि ये ग्राफ्ट जुड़ गई है तो मैंने उसकी पन्नी हटा दी थी और अब इस पौधे को एक माह से मैंने विस्थापित किया है। तो इस बात का ध्यान रखें। लेकिन अगर किसी कारण से आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप अनार्ची ग्राफ्टिंग भी ले लें, लेकिन ये ध्यान रखें कि वो लगभग समान ऊंचाई पर होनी चाहिए और ग्राफ्ट बहुत ऊंची नहीं होनी चाहिए। किसान साथियों, अगर आपने इन बातों का ध्यान रखा और ये सही पौधे का चुनाव कर लिया तो आपकी सफलता का रेट समझ लीजिए 50% तक आप बागवानी में सफल होंगे। इसके बाद आता है पौधे की सही स्थापना करना। किसान साथियों, मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने अभी पौधे किस प्रकार स्थापित किए हैं। ये देखिए, इस पौधे को लगाने से पहले मैंने इतना बड़ा लगभग दो फीट गोल मैंने एक गड्ढा खुदवाया।
गड्ढा कर लिया है।
इस गड्ढे को खोदते हुए मैंने इस बात का ध्यान रखा कि इसकी जो ऊपर की मिट्टी है, ये दो फीट गहरा है, तो ऊपर की एक फीट मिट्टी मैंने दाईं तरफ रखवाई और नीचे की एक फीट मिट्टी मैंने बाईं तरफ रखवाई और फिर इसको दो तीन दिन मैंने धूप लगने दी।
ये लगभग दो फीट का गोल गड्ढा है और डेढ़ फीट गहरा है। आप इसे अच्छी
उसके बाद जो ऊपर की मिट्टी थी उसमें मैंने खाद मिलवाया और उसमें ट्राइकोडर्मा, बवेरिया बसियाना या जो भी आप डालते हैं वो डालकर इसको गड्ढे को मैंने भरवा दिया और जो नीचे वाली मिट्टी थी उसको मैंने ऊपर करवा दिया।
किसान साथियों, उसके बाद मैंने इसमें एक थाला बनवाया और इसे पानी से भरवा दिया और दो दिन तक ऐसे ही रहने दिया। दो दिन के बाद मैंने जितनी थैली थी उतना यहाँ से खोदा और इसकी स्थापना करने के बाद में मैंने फिर इस पर बाग लगाया।
मैंने पहली बार लगा
तो मैंने इसमें ट्रैक्टर से गड्ढे बनवाए, कुछ गड्ढे ऊंचे हो गए, कुछ नीचे रह गए। और जब मैंने गड्ढे खुदवाए तो उस समय उसके एकदम बाद बारिश हो गई थी। तो मैंने खाद डलवाकर जिस समय पौधों की स्थापना की उसी समय खाद मिलवाया और गड्ढों में भरकर लगवाया। तो मुझे ये नहीं पता था कि चूँकि अनार की ग्राफ्टिंग के पौधे थे कि पौधों की जो ग्राफ्ट है वो समान ऊंचाई पर रखनी है, और कुछ पौधे ऊंचे रह गए, कुछ नीचे रह गए ग्राफ्टिंग में। ये मेरे से हुई पांचवी गलती। पौधों की स्थापना अगर आपने सही ढंग से कर ली, अगर उसमें आपने सही ढंग से गोबर की खाद डाली, सही ढंग से ट्राइकोडर्मा दिया या दीमक की दवाई दी या जो भी आप जीवामृत करते हैं वो दिया, तो आपका सक्सेस रेट कम से कम 20% और बढ़ जाएगा। इसके पीछे एक सिद्धांत है। आप ये देखिए कि हमने इतना बड़ा गड्ढा किया है, वो इसलिए किया है कि जो पौधा छोटा होता है उसकी बहुत महीन जड़ें होती हैं और नीचे जब भुरभुरी मिट्टी हो गई इतनी दूर तक तो पौधे की जड़ें तेज़ी से चलती हैं। पौधारोपण का जो पहला महीना होता है उसमें पौधे की जड़ें निकलती हैं और जब जड़ें ठीक से चल देती हैं तो वे पोषण करना शुरू करती हैं और आपके कल्ले फूटने शुरू होते हैं। तो किसान साथियों, इस बात का ध्यान रखना है कि पहले गड्ढा भरना है, उसके बाद उसमें पानी देना है और अगर बारिश हो गई तो फिर आपको उसकी आवश्यकता नहीं है और उसके बाद आप निशान लगाकर उसी जगह पर पौधारोपण करें जहां पर आपकी लाइन जो मेरी थी वो थी डंडी से सहारा नहीं देना।
छठी गलती
आइए मैं आपको दिखाता हूं कि डंडी से सहारा किस प्रकार देना चाहिए। किसान साथियों, पौधारोपण करने के तीन से चार दिन बाद जब मिट्टी थोड़ी ठीक हो जाए तो आपको इसे डंडी से सहारा देना है। ये देखिए, ये डंडी लगभग यहाँ पर साढ़े तीन चार फीट की होगी और एक फीट ये गहराई में है। मैंने ये डंडी लगा दी। अब आपको पौधे किस प्रकार बांधने हैं, आप यहाँ से लीजिए इसको और इस तरह से लाइए। ये ग्राफ्ट है इसकी, जो पहला बंद है वो सहारा है, वो आपको ग्राफ्ट के नीचे से देना है, इस प्रकार देना है। तो इस प्रकार ये क्रॉस करिए, आठ का निशान बनाइए और इसे इस प्रकार यहाँ से सहारा दे दीजिए। अगर रस्सी बड़ी है तो आप एक चक्कर इसका और लगा सकते हैं और जो दूसरा हिस्सा है आप इस पौधे को लीजिए और ऊपर से बांधिए इसी प्रकार। ये देखिए, तो ये हमारा पौधा ऊपर की ओर चलेगा और दोनों जो हवा, तेज हवा वगैरह आएगी उसमें इसको कोई भी नुकसान नहीं होगा। ये देखिए, ये ये पौधा हमारा हो गया।
किसान साथियों, आप थोड़ा ध्यान से देखिए, इस पौधे को एक महीना हो गए और मेरे यहाँ इस समय टेम्परेचर रात का चार डिग्री से तीन डिग्री तक रहता है। आप देखिए कि इसमें सब कितने कल्ले चल रहे हैं। ये देखिए, अभी भी इतनी ठंड होने के बावजूद भी ये देखिए कल्ले इसमें निकल रहे हैं। ये देखिए ऊपर जो पत्तियां हैं वो बिल्कुल ठीक है। चूँकि इसमें मैंने सल्फर का स्प्रे किया था एक उन्नीस उन्नीस मिलाकर, और उससे इसके पत्तों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये जो पुराने पत्ते हैं जो लाल हो रहे हैं ये पक चुके हैं और फरवरी आते आते ये पत्ते गिर जाएंगे और हम फिर इसकी दो फीट से पहली कटिंग करेंगे। तो किसान साथियों, अगर आपने इसका सही प्रकार इसको सहारा दे दिया तो आपका पौधा सीधा चलेगा। ये देखिए, ये पौधा बिल्कुल सीधा, कितना अच्छा मैंने इसको सहारा दिया है और यहाँ से इसकी कैनोपी बनाई है। अब मैं इसमें एक मोटा डंडा लगाऊंगा ताकि एक साल में इसकी और सुरक्षा रख सकूं, ताकि पौधा तेज हवा से इधर उधर ना हो। किसान साथियों, आज मैंने आपको तीन बिंदु पर चर्चा की। पहला था कि सही पौधे का चुनाव और सही नर्सरी का चुनाव। दूसरा था कि पौधारोपण किस प्रकार करें, और तीसरा मैंने बताया कि अपनी डंडी से सहारा न दे। डंडी जो है आपकी वो हमेशा अगर ये होगी, ये बांस की डंडी होगी तो अच्छी रहेगी, क्योंकि बांस में दीमक नहीं लगती। डंडी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। मैंने जो गलती की थी, मेरे पास एक सहतूत का पेड़ था और उससे जितनी डंडियाँ लगी थी तो मेरा जो सहायक था उसने सब लगा दी, कोई तिरछी कोई सीधी थी, तो किसी भी तरह से उनमें पौधों को बहुत नुकसान हुआ। अगर आप इन तीन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी सफलता अधिक मिलने के आपको चांस है। किसान साथियों, शेष प्रस्तुत करूंगा मैं इसके अगले भाग में। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।